नमश्कार जी मेरा नामे मीमू बताने जा रहे हूं रसोईगर हमारा एक अहम इस्सा है लरका तो हमें यहाँ पर ध्यान देना चाहिए कि बास्तू के अनुसार की आप कहां रखे पीने का पानी कहां रखे गैस और कहां रखना चाहिए आपको हर समाई तो रसोईगर आपके हाउस का सबसे अहम इस्सा होता है रसोईगर अगर वास्तू के अनुसार ना बनाया जाए तो इसका अत्यंत भुरा असर परिवार के सदस्यों के सेहत स्वास पर पढ़ सकता है रस्वई घर वास्तु अनुसार बनवाने पर हाउस में पॉजिटिव इनर्जी बनी रहती है वास्तु के अनुसार रस्वई घर में कहां रखनी चाहिए, कौन सी चीज ताकि परवार पर ना कोई पड़े नाकरात्मक असर कैस स्टोव का समंध अगनी से होता है इसलिए इसे आगने कोड़ यानि पूरु दच्चर दिशा में रखना चाहिए, क्योंकि इस दिशा के देवता अगनी है तो आप जब भी अपनी गैस नहीं लेकर आए हैं, या आपकी पस पुरानी गैस है, स्टोव है तो आप उसको क्या करें? कै आप पूरु दच्सव दिशा में रखें, जो आपका नल है, जो सीक का नल है बैते पानी का संकेत देते हैं, इसलिए कि सोईगर में नल या सीख इशान कोड यानि पूर उत्तर दिशा में होना चाहिए, क्योंकि इस दिशा का तत्व जल है, तो हमेशा याद रखिए कि आप हमेशा जब भी आप बनाएं सीख और नल तो आप सोईगर में नल या सीख जान कोड यानि पूर उत्तर दिशा में होना चाहिए, कहा बनाएं स्टोरेज स्पेस, रसोईगर में बर्तन और राशन रखने के लिए स्टोरेज स्पेस, दच्छड पच्चिन दिशा की ओर बनवाना चाहिए, क्योंकि इस दिशा के देवता, अनंत और नेतरत हैं, जिस् अगर में समान रखते हैं, अपने राशन, गेहूं हैं, चावल हैं, जीनी हैं, तो इन्हें आप दच्छड पच्चिन दिशा की ओर बनवाएं, जिससे आप इन्हें सुरफचित रख सकें, जैसे आप कभी भी आप रसोई बनाना चाहते हैं किचन में, जिस्टोर करते हैं, तो इस तरह से आप रखें, और जब आप अपने रसोई में किचन में, अगर आप ओबन रखते हैं, माइक्रोवेव रखते हैं, बिजली का समान जो रखते हैं, टोस्टर हैं, मिक्सी या फिर फ्रिच जैसी बिजली के उपकरणों को दच्छड पूर दिशा में रखना चा अच्छा रहेगा, इसलिए आप बिजली के जो रखते हैं, उनको ऐसे जगें पर रखें, खिडगियों की जगें, वस्तु अनुसार रसोई गन में कम से कम एक खिडगी या जास्ट होना चाहिए, अगर ये पच्चिम दिशा में हो तो बेतर होता है, योगि इस दिशा का तत्र वाईयू है, धन्यवान मित्रो, ये दे चनल को सब्सक्राइब डरों कीजिए,